नमस्कार, जोहार, मैं याचना जायसवाल, आप देख रहे हैं news jharkhand. चलिए जानते हैं सुबह से लेकर शाम तक की झारखंड की तमाम बड़ी खबरों को। JPSC ने किया बड़ा बदलाव, अब ऑनलाइन होगा उत्तर पुस्तिका का मूल्यांकन, जाने क्यों लिया गया यह फैसला। झारखंड लोक सेवा आयोग JPSC ने सिविल सेवा की उत्तर पुस्तिकाओं के मूल्यांकन में बड़ा बदलाव किया है। ग्यारहवीं, बारहवीं व तेरहवीं सिविल सेवा मुख्य परीक्षा की उत्तर पुस्तिकाओं का मूल्यांकन पहली बार ऑनलाइन किया जाएगा। मूल्यांकन कार्य के लिए देश भर के प्रमुख विश्वविद्यालयों से 155 विषय विशेषज्ञों को मूल्यांकन कार्य का जिम्मा दिया गया है। ऑनलाइन व्यवस्था को प्रभावी और मजबूत बनाने के लिए आयोग ने सौ कंप्यूटर का अपना लैब भी तैयार कर लिया है। जानकारी के अनुसार सिविल सेवा मुख्य परीक्षा के बाद इंटरव्यू तथा रिजल्ट प्रकाशन में हो रहे विलंब को देखते हुए आयोग के अध्यक्ष डॉक्टर मेरी नीलिमा केरकेट्टा ने पहली बार इसमें बड़ा बदलाव किया है। इस मूल्यांकन कार्य की पूरी मॉनिटरिंग खुद अध्यक्ष डैशबोर्ड के माध्यम से करेंगी। मूल्यांकन से पूर्व सभी उत्तर पुस्तिकाओं को सावधानीपूर्वक स्कैन कर कंप्यूटर पर अपलोड कर दिया जाएगा। इसके बाद बारीकी से मूल्यांकन कर अंक दिए जाएंगे। इससे पारदर्शिता भी आएगी। आयोग ने जुलाई तक इंटरव्यू तथा रिजल्ट प्रकाशित करने का लक्ष्य रखा है। थाना के दरोगा पैंतीस हजार घूस लेते पकड़ाए, इस काम के लिए मांग रहे थे रिश्वत। एसीबी ने रांची के रातू थाने में पदस्थापित एक सब इंस्पेक्टर को पैंतीस हजार घूस लेते पकड़ा है। सब इंस्पेक्टर एक तीन सौ सात के एस को हल्का करने के लिए रिश्वत की मांग कर रहा था। सब इंस्पेक्टर की पहचान सत्येंद्र कुमार सिंह के रूप में की गई है। एसीबी की टीम ने रिश्वत लेते रंगे हाथों सब इंस्पेक्टर को गिरफ्तार कर लिया है। दरअसल रातू थाना क्षेत्र की रहने वाली एक महिला ने एसीबी में सत्येंद्र सिंह को लेकर शिकायत दर्ज कराई थी। जांच के दौरान मामला सही पाया गया, जिसके बाद मंगलवार की दोपहर सत्येंद्र सिंह को महिला से पैंतीस हजार रुपए रिश्वत लेते हुए रंगे हाथ गिरफ्तार किया गया है। झारखंड के इन जिलों में आज अच्छी बारिश के आसार, रांची वासियों को मानसून के लिए अभी करना होगा इंतजार। झारखंड में मानसून की रफ्तार थोड़ी धीमी हो चुकी है। सोमवार को भी यह संताल परगना और कोल्हान के आसपास सक्रिय रहा। गुजरात के रास्ते एक साइक्लोनिक सर्कुलेशन झारखंड में आया है। यह दो दिन पहले कोल्हान आया है। इसके आगे बढ़ने की रफ्तार धीमी हो चुकी है। इस कारण पूरे राज्य में मानसून की बारिश नहीं हो रही है। राजधानी रांची और आसपास मानसून की बारिश आने में अभी दो से तीन दिन और लगेंगे। वहीं अगर हम आज के मौसम की बात करें तो दोपहर बाद कई क्षेत्र में हल्के से मध्यम दर्जे की बारिश हुई है। वहीं शाम तक बोकारो, धनबाद के अलावा संताल परगना के जिलों जामताड़ा, देवघर, दुमका, गोड्डा, पाकुड़ और साहिबगंज में अच्छी बारिश होने की संभावना है। जबकि कल 26 जून को कोल्हान और संताल परगना के कई इलाकों में हल्के से मध्यम दर्जे की बारिश हो सकती है। कहीं-कहीं तो भारी बारिश के आसार हैं। इस दौरान 40 से 50 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से तेज हवा चल सकती है। संताल परगना के रास्ते झारखंड में मानसून का प्रवेश हुआ था। इस कारण वहां कई जिलों में अच्छी बारिश देखने को मिली है। इसके बाद मानसून कोल्हान इलाके में सक्रिय हुआ। यहां सबसे अधिक बारिश पश्चिमी सिंहभूम के उमराडुगी में हुई है। वहां करीब 40 मिलीमीटर बारिश दर्ज की गई है। गोड्डा, पाकुड़ और साहिबगंज का तापमान 40 डिग्री सेल्सियस के पार रहा। जिलों का अधिकतम तापमान अभी भी 40 डिग्री सेल्सियस के नीचे है। चप्पलों की माला पहनाई, फिर महिला पीडीएस डीलर को गांव में घुमाया, जाने क्यों? झारखंड के दुमका में एक हैरान करने वाला मामला सामने आया है। यहां गांव वालों ने एक सार्वजनिक वितरण प्रणाली पीडीएस की सार्वजनिक वितरण प्रणाली डीलर को चप्पलों की माला पहनाकर गांव में घुमाया। घटना दुमका जिले के गोपोकांदर थाना क्षेत्र के मधुबन गांव की है। पुलिस के मुताबिक गांव वालों का आरोप है कि महिला पीडीएस डीलर कई महीनों से राशन वितरित नहीं कर रही थी, इसलिए गुस्साए ग्रामीणों ने डीलर को चप्पलों की माला पहनाकर गांव में घुमाया। गांव वालों के मुताबिक लाभार्थियों को पिछले चार महीने से पीडीएस के जरिए मिलने वाला सामान वितरित नहीं किया जा रहा है। गोपोकांदर थाना प्रभारी रंजीत मंडल ने बताया कि विरोध प्रदर्शन के तहत गोविंदपुर साहिबगंज राज्य मार्ग को आधे घंटे से अधिक समय तक जाम रखा गया। उन्होंने बताया कि लाभार्थियों को शांत किया गया और राशन वितरित करने का आश्वासन देकर सड़क जाम हटा दिया गया है। जेएमएम विधायक लोबिन हेम्ब्रम के खिलाफ केस दर्ज, झामुमो को भी नोटिस जारी। झामुमो के बागी विधायक लोबिन हेम्ब्रम को निर्दलीय चुनाव लड़ना भारी पड़ गया है। उनके खिलाफ स्पीकर न्यायाधिकरण में दलबल मामला दर्ज कर लिया गया है। झामुमो को भी इस संबंध में नोटिस जारी किया गया है। दरअसल शिबू सोरेन ने इसे लेकर शिकायत दर्ज कराया था। विधानसभा स्पीकर रविंद्रनाथ महतो ने लोबिन हेम्ब्रम के खिलाफ दल बदल का मामला दर्ज कर लिया है। दोनों को अपना पक्ष रखने के लिए पाँच जुलाई तक का समय दिया गया। इस तारीख के भीतर दोनों पक्षों को अपना जवाब दाखिल करना होगा। इसके बाद केस की सुनवाई स्पीकर न्यायाधिकरण में होगी। साल 2019 में हुए झारखंड विधानसभा चुनाव में लोबिन हेम्ब्रम झामुमो के सिंबल पर निर्वाचित हुए, लेकिन उन्होंने बागी तेवर अपनाते हुए लोकसभा चुनाव 2024 में अपने ही दल के प्रत्याशी विजय हांसदा के खिलाफ राजमहल सीट से निर्दलीय ताल ठोक दी। इस वजह से लोबिन को पार्टी से छह साल के लिए निलंबित किया गया है। झारखंड के दो रेसलर का भारतीय टीम में चयन, थाईलैंड में दिखाएंगे अपना दम। कुश्ती में झारखंड में एक बार फिर इतिहास रच दिया है। झारखंड के दो पहलवानों का चयन भारतीय टीम के लिए हुआ। यह दोनों रेसलर अंडर 15 और अंडर 20 एशियन कुश्ती चैंपियनशिप थाईलैंड में अपना दम दिखाएंगे। झारखंड के अनूप कुमार अंडर 15 38 किलोग्राम भार वर्ग में और अमित कुमार गोप ने अंडर 20 के 77 किलोग्राम भार वर्ग में पहला स्थान प्राप्त कर भारतीय कुश्ती टीम में जगह बनाई है। 16 जुलाई 2024 से 24 जुलाई 2024 तक श्री राचा थाईलैंड में आयोजित अंडर 15 एवं अंडर 20 जूनियर एशियन कुश्ती चैंपियनशिप के लिए सोमवार को भारतीय कुश्ती टीम का चयन ट्रायल नोएडा यूपी में आयोजित किया गया था। चयन ट्रायल में झारखंड के दो रेसलर ने भारतीय कुश्ती टीम में अपनी जगह पक्की कर ली है।
दस वर्षीय बच्ची के साथ नाबालिग ने किया रेप, साप्ताहिक बाजार से लौट रही थी घर। गुमला जिले के बिशुनपुर थाना क्षेत्र के एक गांव में 10 साल की बच्ची के साथ दुष्कर्म की घटना घटी है। दुष्कर्म का आरोप गांव का ही सत्रह वर्षीय पर एक नाबालिग पर लगा है। इस मामले में मामला दर्ज होने के बाद सत्रह वर्षीय आरोपी नाबालिग को बिशुनपुर पुलिस के द्वारा निरुद्ध करते हुए सोमवार को बाल सुधार गृह भेज दिया गया। जानकारी के अनुसार रविवार को वो बच्ची अपने माता पिता के साथ साप्ताहिक हाट पर गई हुई थी। पीड़िता के माता पिता हाट में छोटी सी दुकान लगाते हैं। इस बीच शाम हो रही थी तो मां ने बकरी को घर के अंदर करने के लिए अपनी बच्ची को भेजा। बच्ची जब खेत के रास्ते घर जा रही थी तभी लड़के ने उसे दबोचा और खींचकर झाड़ी की तरफ ले जाकर उसके साथ दुष्कर्म किया। तभी गांव के कुछ लोग उसी रास्ते से जा रहे थे। बच्ची के चिल्लाने की आवाज पर लोग वहां पहुंचे तो आरोपी भागने लगा, जिसे पकड़कर गांव के लोगों ने जमकर पीटा और पुलिस के हवाले कर दिया। मामले को लेकर बिशुनपुर थानेदार उद्देश्वर पाल ने बताया कि आरोपी ने अपना जुर्म कबूल कर लिया है। आरोपी को बाल सुधार गृह भेजा गया। खबरों में आगे बढ़ने से पहले अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लें, जिससे आपको झारखंड की हर छोटी बड़ी खबर के अपडेट मिलते रहें। तो चलिए बढ़ते हैं खबरों की ओर। भाजपा 20 से अधिक सीटों पर जल्द करेगी प्रत्याशी की घोषणा। झारखंड विधानसभा चुनाव 2024 के लिए भाजपा 20 से अधिक सीटों पर जल्दी प्रत्याशी की घोषणा कर सकती है। चुनाव प्रभारी शिवराज सिंह चौहान और सह प्रभारी हेमंत बिस्वा शर्मा ने कोर ग्रुप के साथ बैठक में इस मामले पर चर्चा की थी। अब प्रदेश कमेटी को यह जिम्मा दिया गया है कि आदिवासी सुरक्षित सीट और जिन सीटों पर 2019 के विधानसभा चुनाव में हार मिली थी, वहां के लिए प्रत्याशियों के नाम का पैनल तैयार कर लिया जाए। इन सीटों पर पैनल में तीन संभावित प्रत्याशियों का नाम तय करना है। केंद्रीय नेतृत्व और भाजपा संसदीय बोर्ड अंतिम नाम पर मुहर लगाएगा। अभी पार्टी ने 22 जुलाई से पहले इन संभावित सीटों पर उम्मीदवार तय कर देने का लक्ष्य रखा है। विधानसभा चुनाव में मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़ और राजस्थान विधानसभा चुनाव में भाजपा ने चुनाव की घोषणा से पहले ही प्रत्याशियों का नाम तय कर दिया था। मध्य प्रदेश में इस मॉडल से पार्टी को भारी सफलता भी मिली थी। झारखंड में इसी मॉडल पर बीजेपी काम कर रही है। शेखर कुशवाहा से पूछताछ पूरी, कोर्ट में पेशी के बाद भेजा गया जेल। जमीन कारोबारी शेखर कुशवाहा से इन्फोर्समेंट डायरेक्टरेट की पूछताछ पूरी हो चुकी है। शुक्रवार को मिली चार दिनों की रिमांड अवधि पूरी होने के बाद मंगलवार को शेखर कुशवाहा को Ranchi PMLA prevention of money laundering act के विशेष कोर्ट में पेश किया गया। पेशी के बाद कोर्ट ने उसे न्यायिक हिरासत में भेज दिया है। ईडी ने भूमि घोटाले से संबंधित केस में कुशवाहा की गिरफ्तारी की है। कुशवाहा से अब तक की हुई पूछताछ में कई अहम खुलासे किए गए हैं। उसने एजेंसी को यह जानकारी दी है कि आदिवासी जमीन को जनरल बनाकर बेचने का गोरखधंधा करने के खेल में कौन-कौन शामिल है। वहीं शेखर कुशवाहा ने ईडी के समक्ष कई ऐसे नाम कबूले हैं जो लैंड स्कैम के सिंडिकेट में शामिल हैं।
पतरातू डैम परिसर में ड्रैगन बोट का ट्रायल। रामगढ़ जिले के पतरातू डैम परिसर में ड्रैगन बोट का ट्रायल हुआ। बतौर मुख्य अतिथि बड़कागांव विधायक अंबा प्रसाद ने इसका ट्रायल शुरू किया है। बता दें कि हांगकांग में आयोजित होने वाली इंटरनेशनल चैंपियनशिप में सेलेक्ट होने के लिए तेरह राज्य के खिलाड़ियों ने पतरातू डैम में तीन दिवसीय ड्रैगन बोट प्रशिक्षण में भाग लिया है। तीन दिवसीय प्रशिक्षण में उत्कृष्ट प्रदर्शन करने वाले का चयन किया जाएगा। बता दें कि सितंबर में हांगकांग में वर्ल्ड चैंपियनशिप होना है, जिसके लिए सभी प्रतिभागी जीत की तैयारी में जुटे हुए हैं ताकि वो अपने राज्य और देश का नाम रोशन कर सकें। छब्बीस हजार शिक्षकों की भर्ती करे, सीएम Champai soren का अधिकारियों को आदेश। मुख्यमंत्री Champai soren ने सोमवार को झारखंड मंत्रालय में स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता विभाग के अध्ययन कार्य प्रगति की समीक्षा की। मुख्यमंत्री ने समीक्षा के क्रम में अधिकारियों को निर्देश दिया कि 15 अगस्त 2024 तक इंटर स्तरीय प्रशिक्षित सहायक आचार्य के 11,000 पदों और स्नातक स्तरीय प्रशिक्षित सहायक आचार्य के 15,000 पदों पर हर हाल में 5 सितंबर तक नियुक्ति सुनिश्चित करें। शिक्षकों के रिक्त पदों को भरने के लिए राज्य सरकार प्रतिबद्ध है। सीएम ने कहा कि शिक्षक बहाली के लिए निर्धारित लक्ष्य को हासिल करने के लिए तेजी से काम किया जा रहा है। इसके लिए शिक्षक बहाली की सभी प्रक्रियाओं को जल्द पूरा किया जाएगा। मुख्यमंत्री ने अधिकारियों से कहा कि उनकी सरकार राज्य में शैक्षणिक व्यवस्थाओं को निरंतर मजबूत करने का कार्य कर रही है। स्कूलों में अध्ययनरत विद्यार्थियों को शिक्षकों की कमी की वजह से पठन पाठन में बाधा नहीं पहुंचे, यहाँ हम सभी को नैतिक जिम्मेदारी है। रांची में फल फूल रहा दुनिया का सबसे महंगा मियाजाकी आम। जापान का मियाजाकी आम दुनिया का सबसे महंगा आम है। बताया जाता है कि मियाजाकी प्रजाति के एक आम की कीमत तकरीबन दस हजार रुपए तक होती है, जबकि एक किलो आम की कीमत जापान में ढाई से तीन लाख रुपए तक है। भारत में यह आम काफी महंगे दाम में बिकता है। जाहिर है कि इसे खरीदना आम आदमी के बस की बात नहीं है, पर रांची में कुछ लोग हैं जिन्होंने मियाजाकी आम का पौधा लगाया है। कमाल की बात यह है कि डेढ़ दो साल पहले लगाए गए आम के पौधे अब बड़े हो चुके हैं और इनमें फल भी आ चुके हैं। सिर्फ आम ही नहीं, रांची में अब सेब भी उगाए जा रहे हैं। अमूमन सेब का उत्पादन ठंडे इलाके में होता है, लेकिन रांची में उगाए जाने वाले सेब यहाँ के मौसम के अनुकूल हैं और गर्मियों में फल भी रहे हैं। लतेहार के जंगल में अज्ञात शख्स की मिली लाश, जांच में जुटी पुलिस। जिले के छिपादोहर थाना क्षेत्र अंतर्गत हेहगड़ा रेलवे स्टेशन के निकट जंगल में एक अज्ञात व्यक्ति का शव मिला है। सूचना मिलने के बाद पुलिस की टीम ने घटनास्थल पर पहुंचकर शव को कब्जे में ले लिया। डीएसपी वेंकटेश प्रसाद ने इसकी पुष्टि करते हुए बताया कि पुलिस पूरे मामले की छानबीन कर रही है। दरअसल सोमवार की शाम हेगड़ा के आसपास रहने वाले कुछ ग्रामीणों ने एक व्यक्ति का शव जंगल में देखा। शव से काफी अधिक दुर्गंध आ रही थी, जिससे ऐसा प्रतीत हो रहा था कि शव यहां पिछले तीन से चार दिनों से लटका हुआ है। स्थानीय ग्रामीणों ने इसकी सूचना पुलिस को दी। सूचना मिलने के बाद थाना प्रभारी धीरज कुमार के निर्देश पर पुलिस की टीम घटनास्थल पर पहुंची और शव का पंचनामा करने के बाद उसे कब्जे में ले लिया।
आलू और प्याज के दाम चार दिन में पाँच रुपए प्रति किलो तक बढ़े। आलू और प्याज के दाम में तेजी थमने का नाम नहीं ले रहा है। रांची की सब्जी मंडियों में चार दिन पहले 25 से 30 रुपए प्रति किलो बिका आलू सोमवार को 30 से 35 रुपए प्रति किलो हो गया। प्याज 35 से 40 रुपए प्रति किलो के भाव बिक रहा था, अब 40 से 45 रुपए के भाव बिक रहा है। इस कारोबार से जुड़े कारोबारियों का कहना है कि रांची की थोक मंडी पंडरा में ही आलू प्याज महंगा आ रहा है। गर्मी के कारण प्याज की फसल खराब होने से इसके आवक पर असर पड़ा है। आलू की कम उपज और रखरखाव में अधिक खर्च के कारण यह कम आ रहा है। पंडरा बाजार में आलू प्याज के बड़े कारोबारी मदन साहू कहते हैं कि प्याज के भाव में तेजी की दो वजह है। पहली वजह, जब किसानों ने प्याज की फसल लगाई थी उस वक्त हल्की बारिश हुई थी, इससे प्याज की क्वालिटी कमजोर हो गई थी। फिर जब किसान फसल उठाकर घर ले गए तो गर्मी के कारण प्याज सड़ने लगा। इसका असर अब आपूर्ति और कीमत पर पड़ रहा है। फिलहाल रांची के पंडरा बाजार में महाराष्ट्र, मध्य प्रदेश और लोकल प्याज की आपूर्ति हो रही है। कुल 10 से 15 गाड़ी प्याज बाजार पहुंच रहा है। हालांकि लोकल प्याज की आवक नहीं के बराबर है। हाईकोर्ट के वकीलों के लिए स्पेशल बस सेवा शुरू। झारखंड हाईकोर्ट के वकीलों के लिए आज मंगलवार से स्पेशल बस सेवा शुरू की गई है। हाईकोर्ट के एक्टिंग चीफ जस्टिस ने हाईकोर्ट एडवोकेट एसोसिएशन के आग्रह पर रांची नगर निगम को वकीलों के लिए बस सुविधा मुहैया कराने का निर्देश दिया था, ताकि दूर दराज से आकर हाईकोर्ट में प्रैक्टिस करने वाले वकीलों को यातायात की सुविधा मिल सके। जिसके बाद रांची नगर निगम ने पुराने हाईकोर्ट से नए हाईकोर्ट के लिए तीन बसों की शुरुआत की है। पुराना हाईकोर्ट से रोजाना सुबह नौ बजे, नौ बजकर पंद्रह मिनट और साढ़े नौ बजे से नया हाईकोर्ट के लिए खुलेगी। वहीं नए हाईकोर्ट से वापस आने के लिए शाम के पाँच बजे, पाँच बजकर पंद्रह मिनट पर और साढ़े पाँच बजे बसें संचालित होंगी। आदिवासी जमीन के अवैध हस्तांतरण पर कानून। आदिवासी जमीन के अवैध हस्तांतरण पर रोक लगाने के लिए झारखंड में जल्द ही कानून बनेगा। राज्य सरकार ने तैयारी पूरी कर ली है। सरकार की योजना है कि आदिवासियों को बिना जमीन से बेदखल किए उनकी शिक्षा, स्वरोजगार समेत उद्योग स्थापित करने को संस्थागत ऋण मुहैया कराया जा सके। योजना के अनुसार पहले चरण में कल्याण विभाग संचालित टीआरआई के जरिए राज्य के सभी 24 जिलों में जनजातीय परिवारों का आर्थिक सर्वेक्षण कराकर रिपोर्ट तैयार कर सरकार को सौंपी जाएगी। सर्वेक्षण टीम में झारखंड के आदिवासी मामलों और कानून के जानकार, बैंकिंग विशेषज्ञ, राजस्व अधिकारी शामिल रहेंगे। सर्वेक्षण टीम घर घर जाएगी और आदिवासी परिवारों से उनके ऋण संबंधित जरूरतें और राशि के बदले भूमि हस्तांतरण से संबंधित जानकारी लेगी। इसके बाद बैंकों से संपर्क कर ऋण के लिए आदिवासियों द्वारा दिए गए आवेदनों और उनकी स्थिति के बारे में डेटा इकट्ठा करेगी। अदालतों से भी गैर संस्थागत ऋण के बदले दी गई जमीन के डेटा भी एकत्र करेगी।
बाइक नहीं हटाने पर फायरिंग, पास खड़े युवक को लगी गोली, मौके पर ही मौत। गढ़वा में पचपड़वा के इलाके में एक युवक की गोली लगने से मौत हो गई है। बताया जा रहा है कि पचपड़वा के इलाके में तैयब अंसारी नामक युवक कुछ काम से गया हुआ था। वह रोड के किनारे खड़ा था, तभी स्कॉर्पियो मौके पर पहुंची और रोड के किनारे खड़ा करना चाहती थी। स्कॉर्पियो के सामने एक बाइक थी। स्कॉर्पियो सवार लोगों ने बाइक हटाने को कहा और युवक से बहस करने लगे। बाइक सवार युवक बाइक को हटाने पर राजी नहीं हुआ तो स्कॉर्पियो सवार लोगों ने हथियार निकालकर बाइक सवार पर फायरिंग कर दी। फायरिंग में बाइक सवार युवक के पीछे खड़े तैयब अंसारी को गोली लग गई और उसकी मौके पर ही मौत हो गई। जानकारी के मुताबिक तैयब अंसारी गढ़वा के महुलिया नौडिया का रहने वाला था। तैयब अंसारी के शव को पोस्टमार्टम के लिए भेज दिया गया है। घटना की जानकारी मिलने के बाद परिजन मौके पर पहुंचे। गढ़वा एसपी दीपक पांडे ने बताया कि पार्किंग के विवाद में हत्या हुई है। पुलिस पूरे मामले में छानबीन कर रही है। हाईकोर्ट ने की टिप्पणी, 15 जून से रांची शहर में अतिरिक्त 600 होमगार्ड जवान ट्रैफिक व्यवस्था में लगाए जाने थे, क्या वे अदृश्य हो गए हैं? राजधानी रांची में लाचार ट्रैफिक व्यवस्था को लेकर दाखिल जनहित याचिका पर झारखंड हाईकोर्ट ने राज्य सरकार पर कई टिप्पणी की है। कोर्ट ने मौखिक रूप से कहा कि सरकार की ओर से शपथ पत्र में कहा गया था कि 15 जून से रांची शहर में अतिरिक्त 600 होमगार्ड जवान ट्रैफिक व्यवस्था में लगाए जाएंगे। सरकार की ओर से आज कहा जा रहा है कि कुछ जगहों पर होमगार्ड के जवान ट्रैफिक व्यवस्था में लगा दिए गए हैं। कोर्ट ने इस बात पर आश्चर्य जताया और कहा कि रांची शहर में ट्रैफिक व्यवस्था में 600 ट्रैफिक पुलिसकर्मी लगे कहीं दिखाई नहीं पड़ रहे हैं। प्रतीत होता है कि वे अदृश्य हो गए हैं। कोर्ट ने इस बात पर भी कड़ी नाराजगी जताई कि मात्र 900 ई रिक्शा को परमिट दिया गया है और शहर में साढ़े चार हजार से ज्यादा ई रिक्शा चल रहे हैं। कोर्ट ने मौखिक रूप से कहा कि रांची शहर में ट्रैफिक लाइट कई जगहों पर खराब है। ट्रैफिक जाम की अभी भी वही स्थिति है। ट्रैफिक पुलिसकर्मी कड़ी धूप में खड़े रहते हैं, उनके लिए ट्रैफिक पोस्ट की व्यवस्था भी नहीं की गई है। ऐसे में ट्रैफिक व्यवस्था को बेहतर रखने की उम्मीद कैसे की जा सकती है? ट्रैफिक व्यवस्था को लेकर कोर्ट जब भी आदेश देता है तो आनन फानन में दो तीन दिनों तक ट्रैफिक कंट्रोल की पहल होती है, लेकिन फिर एक सप्ताह के बाद स्थिति पुरानी जैसी ही हो जाती है। यात्रीगण ध्यान दें, टाटानगर से होकर चलने वाली इन ट्रेनों का परिचालन इस तारीख से रद्द रहेगा। घर से निकलने से पहले देख लें पूरी लिस्ट। साउथ ईस्टर्न रेलवे अंतर्गत खड़गपुर रेल मंडल क्षेत्र में विकास कार्य के कारण कई ट्रेन के परिचालन को रद्द किया गया है, जबकि कई ट्रेन के रूट में बदलाव किया गया है, जिसमें टाटानगर स्टेशन से खुलने वाली कई ट्रेन प्रभावित होंगी। इसे लेकर रेलवे ने अधिसूचना जारी कर दी है। रेल यात्रियों की सुविधा के लिए रेलवे द्वारा लगातार विकास कार्य किया जा रहा है, जिसके तहत साउथ ईस्टर्न रेलवे अंतर्गत खड़गपुर रेल मंडल में हावड़ा खड़गपुर रूट में कई ट्रेन के परिचालन को रद्द कर दिया गया है, जिसके कारण हावड़ा खड़गपुर प्रभावित रहेगा। रेलवे द्वारा जारी अधिसूचना के आधार पर साठ ट्रेन के परिचालन को रद्द कर दिया गया है, जबकि कई ट्रेन के रूट में बदलाव किए गए हैं।
धड़ल्ले से मनरेगा के काम में जेसीबी का प्रयोग, मजदूरों को सौ दिनों की रोजगार की गारंटी को लग रहा झटका। राज्य में मनरेगा अधिनियम की धज्जियां उड़ा, धड़ल्ले से जेसीबी मशीन का प्रयोग किया जा रहा है। प्रत्येक निबंधित मजदूर को 100 दिन का रोजगार की गारंटी देने की इस योजना में जेसीबी मशीन आड़े आ रही है। तालाब निर्माण, मिट्टी खुदाई सहित अन्य योजनाओं में भी जेसीबी सहित मशीनों का प्रयोग हो रहा है। कमीशनखोरी के चक्कर में जिले व प्रखंड पंचायत के अधिकारी इसमें जानबूझकर आंखें मूंदे रहते हैं। सरकार को इसकी शिकायत मिली है। यहां तक कि राजधानी रांची के आसपास के प्रखंडों में जेसीबी का प्रयोग किया जा रहा है। चान्हो से कई शिकायतें सरकार को मिली। इसी तरह खिलारी व चतरा के हंटरगंज से भी कई तस्वीरें सामने आई हैं, जिसमें जेसीबी मशीन से तालाब की खुदाई की जा रही है। कुछ मामलों में राज्य मुख्यमंत्री Champai soren को भी ट्वीट किया गया है। खलारी के राय पंचायत में दो जगहों में कूप निर्माण में जेसीबी की मदद से कार्य किए जाने की सूचना दी गई है। पुस्तक पोशाक छात्रवृत्ति योजना ससमय पूरा करें। मुख्यमंत्री Champai soren ने निःशुल्क पाठ्य पुस्तक पोशाक वितरण, मुख्यमंत्री विशेष छात्रवृत्ति योजना एवं साइकिल वितरण योजना की समीक्षा करते हुए अधिकारियों को निर्देश दिया कि कक्षा एक से बारह तक के विद्यार्थियों को ससमय पाठ्य पुस्तक उपलब्ध कराएं। मुख्यमंत्री के समक्ष अधिकारियों ने जानकारी दी कि वर्ष 2024-25 में कक्षा एक से बारह तक के विद्यार्थियों को पाठ्य पुस्तक आपूर्ति एवं वितरण का कार्य जारी है। निर्धारित समय सीमा के अंतर्गत सभी विद्यार्थियों को पाठ्य पुस्तक अनिवार्य रूप से उपलब्ध कराया जाए। सीएम Champai soren ने अधिकारियों को निर्देश दिया कि पोशाक वितरण कार्य में तेजी लाते हुए शत प्रतिशत लक्ष्य को प्राप्त करें। झारखंड की और खबरों के लिए बने रहिए हमारे साथ। हमारे चैनल news jharkhand पर चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ बेल आइकन को प्रेस करें। नमस्कार।